Hello friends, welcome to my channel. तो चलते हैं अपनी रसोई में रेसिपी बनाने। तो फ्रेंड्स, होली का त्यौहार आ रहा है तो घर पर चकली क्यों ना बनाई जाए, तो चलो चकली बनाते हैं। सबसे चकली बनाने से पहले मैं गैस को ऑन कर दूंगी, उसके ऊपर एक पैन रख दूंगी। पैन में मैं एक कप पानी डाल दूंगी। पानी जब गर्म हो जाएगा तो मैं इसके अंदर एक से डेढ़ चम्मच देसी घी डाल दूंगी। आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस करो ताकि जब भी कोई नई रेसिपी मैं डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और फिर मैं इसमें एक से डेढ़ चम्मच नमक डाल दूंगी, साथ में जीरा डाल दूंगी एक चम्मच और थोड़ा सा चिली फ्लेक डाल दूंगी लगभग आधा चम्मच। अब मैं इस जब ये पानी गर्म हो जाएगा ना, फिर इसके अंदर मैं एक कप आटा लूंगी। जिस कप से आप पानी नापोगे उसी कप से आपको आटा लेना है। ज़्यादा हो जाएगा तो फिर आपकी चकली अच्छी नहीं बनेगी। फिर मैं इस आटे को थोड़ा थोड़ा डालकर अच्छे से मिक्स कर दूंगी और फिर मैं गैस को बंद करके इसको ढककर रख दूंगी जब तक ये ठंडा ना हो जाए। अब ये देखिए बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब मैं इसको डो को एक परात में डाल दूंगी। परात में डालने के बाद मैं इसको अच्छे से हाथ से मसलूंगी ताकि जो इसका डो है ना वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, ताकि जब हम चकली को ताकि एक सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो जाए। ये देखिए इस तरह से ये सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें से थोड़ा सा डो ले लूँगी और इसको इस तरह से एक शेप दे दूंगी ताकि जब हम इसको सांचे में डालें तो वो आराम से उसमें डाल जाए। अब ये देखिए मैंने यहाँ पर एक सांचा ले लिया है डो चकली बनाने का, उसमें मैंने ऑयल लगा दिया है इसको सारे तरफ, इस प्लेट पे भी। तो जो चकली बनाने वाली शेप है वो मैंने ये ले लिया और उसको इस तरह से रख दिया सांचे में। ये देखिए अब मैं उस डो को इस चकली के सांचे में डाल दूंगी और इसको ऊपर से जो इसका है ना ये कवर, इसको लगाकर इस तरह से शेप बनाऊंगी। ये देखिए इसको ऊपर से इसको घुमाते जाएंगे और नीचे से इस तरह से घूम जाएगा ना, तो ये शेप बनकर तैयार हो जाएगी। अब मैं कढ़ाई में तेल रख दिया था गरम करने के लिए। जब ये तेल बनकर तैयार गर्म हो गया है तो मैंने इधर चकली सारी बनाकर रख दी थी। ये देखिए इस तरह से। अब मैं इसको एक पलटे की सहायता से धीरे उठाऊंगी आराम से और इसको कढ़ाई में धीरे धीरे से डाल दूंगी। ये देखिए ताकि इसकी शेप टूटे नहीं। ये देखिए इसी तरह से मैं एक और डाल दूंगी। ये देखिए इस तरह से, बस आराम से उठाना ताकि हमारी जो चकली की शेप है वो टूटे नहीं।
बस। ये देखने में मुश्किल लग रही है, लेकिन बनाने में आसान है। जब आप अपनी रसोई में बनाओगे तो आपको भी बहुत आसान लगेगी। ये देखिए, इस तरह से। बस इस तेज आँच रखनी है गैस की। ये देखिए, बस इसको हल्के हल्के हाथ। अगर आँच स्लो होगी और तेल ठंडा हो जाएगा तो फिर चकली अच्छे से नहीं बनेगी, इसलिए इसको तेज आँच पे ही, यानी कि जब तेल गर्म होगा तभी बनाना, अदरवाइज़ नहीं। तो ये जब पकने लग जाएगी तो हम इसको थोड़ा सा अलट पलट कर देंगे। तो ये देखो बनकर तैयार हो चुकी है एकदम, कलर कितना प्यारा आया है। अब मैं एक दूसरी छन्नी ले लूँगी, उसके ऊपर ये चकली जो मैंने फ्राई करी है उसको रख दूँगी ताकि इसके अंदर जो भी एक्सेस ऑयल है वो निकल जाए। ये देखिए इस तरह से। तो इसी तरह से मैं सारी चकली फ्राई कर दूंगी। तो ये देखिए बनकर कितनी अच्छी तैयार हुई है चकली, जो कि हमने घर पर ही बनाई है और बिल्कुल बाजार जैसी लग रही है ना।